हेलो स्टूडेंट, आज से कंटिन्यू करेंगे एडवांस मैथ। एडवांस मैथ के अंतर्गत हम लोगों ने इकाई का अंक ज्ञात करना, शेष शेषफल ज्ञात करना, ऐसे कुछ टॉपिक हमने पढ़ा हुआ है। बीजगणित सूत्रों के आधार पर सरलीकरण भी हम लोगों ने भाग एक पढ़ा हुआ है। ये भाग दूसरा है जिसमें पूरा का पूरा हमारा algebra पर बेस्ड हमारा जो है क्वेश्चन पढ़ेंगे आज के क्लास में भी। तो यदि भाग वन आपने नहीं देखा है तो आई बटन के क्लिक पे मैं उसका लिंक दे दे रहा हूँ, यहाँ पे आप वहाँ जाके उसको देख लीजिएगा। भाग दो में भी हम उसी से संबंधित कुछ और क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बीजगणित जो है सूत्र के आधार पर ही पढ़ा जा सकता है। सूत्र भी बताऊंगा और कुछ ट्रिक भी बताऊंगा। तो पहले मैं आपको कुछ फार्मूला बता देता हूं जिससे संबंधित क्वेश्चन करेंगे आज ही क्लास में। तो देखिए, ये आप फार्मूला आपने देखा हुआ है, क्लास एट से ही शुरू हो जाता है इस टाइप का फार्मूला पढ़ना हमारा गणित में। तो यदि a प्लस बी है और पूरे के घात में तीन है तो इसको किस प्रकार से तोड़ा जाता है, तो इसको इस प्रकार से तोड़ा जाता है। देखिए, a की घात में भी तीन होता है, b के घात में भी तीन होता है, और तीन का गुणा एक बार हम क्या करते हैं a और b के साथ करके ऐसे a प्लस बी ऐसे लिख देते हैं, ठीक है। और इसको और जो है कहीं कहीं भी जो है और ज़्यादा जो है आपको ब्रेक करके मिलेगा। कैसे देखिए, आप इसका गुणा जब एक बार a के साथ करेंगे तो ये थ्री ए स्क्वायर बी हो जाता है और प्लस करके थ्री ए बी का स्क्वायर हो जाता है। तो इस प्रकार से भी आप चाहें तो इसको ऐसे ब्रेक कर सकते हैं, लेकिन आप ऐसा मत करिएगा क्योंकि देखिए ये हालांकि आप ये भी फार्मूला ही है, बट हमारा जो बीजगणित का जो फार्मूला होता है, जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो यहीं तक आप यदि फार्मूला याद रखते हैं तो आपका क्वेश्चन बन जाता है। इसलिए मैंने यहीं पे इसको रोक दिया है, आगे नहीं किया है, बट आपकी जानकारी में ये फार्मूला होना चाहिए क्योंकि इससे भी संबंधित मैं क्वेश्चन कराऊंगा आगे के भाग में। आज सिर्फ यहीं तक पढ़ेंगे, ठीक है। ये होता है, इसी में यदि माइनस लग जाए तो जब यहाँ पे जब माइनस हो जाता है प्लस की जगह में तो देखिए ज़्यादा परिवर्तन नहीं आता है, जहाँ पे प्लस है वहाँ पे माइनस हो जाता है। देखिए एक ही घात में तीन रहेगा, क्योंकि देखिए जब विषम संख्या रहता है तब माइनस रहता है, अगर यहीं पे सम संख्या रहता है तो माइनस प्लस हो जाता है। जब घात लगता है तो बी के घात में तीन, उसके बाद क्या हो जाएगा माइनस एक, आप थ्री ए बी लिखिए और आपका अंदर में भी क्या हो जाएगा ए माइनस बी हो जाएगा। हाँ, यदि आप इसको ब्रेक करेंगे, इसको जब आप कोष्टक को तोड़ेंगे तो क्या हो जाता है थ्री ए स्क्वायर बी, और देखिए माइनस माइनस गुणा क्या होता है हमेशा प्लस होता है, तो थ्री ए बी का स्क्वायर कुछ इस प्रकार से हो जाता है। ये तो आपका कॉमन ही रहेगा, A cube minus B cube minus three A square B plus three A B का स्क्वायर, ठीक है क्या। तो देखिए हम लोगों ने लास्ट क्लास में भाग वन में हम लोगों ने ए माइनस बी के स्क्वायर और ए प्लस बी के स्क्वायर से संबंधित क्वेश्चन किया था। आज फोकस करेंगे क्यूब पर भी और वर्ग पर भी, दोनों पर भी करेंगे, ठीक है। देखिए ये तो फार्मूला बस बताने के लिए था, एक्चुअल में क्वेश्चन कैसे आता है वो मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा। देखिए होता क्या है, <clears throat> ये आपका मूल क्वेश्चन है। क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे ही आ जाता है कि x प्लस एक बटे एक्स के बराबर यदि दो है तो उसका आपको क्या करना है, x की घात में तीन प्लस एक बटे एक्स की घात में तीन, इसका आपको क्या करना है, मान निकालना रहता है, ठीक है क्या।
इसको जो है फार्मूला के रूप में कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है। देखिए ये जो दो लिखा गया है वो एक मान लीजिए कोई भी एक व्यंजक है जिसका मान दो हो सकता है, तीन हो सकता है, चार हो सकता है, पाँच, कुछ भी हो सकता है, एक्स वाई जेड, ठीक है। तो यहाँ पर उसको हम ए से हम क्या करते हैं, इसको प्रदर्शित करते हैं। और इसके लिए जो हमारा ट्रिक होता है, ट्रिक क्या होता है कि जब भी देखिए यहाँ पे इस चिन्ह का बहुत महत्व है। देखिए चिन्ह दोनों जगह समान है, दोनों जगह व्यंजक समान है, बस फर्क क्या हो गया कि यहाँ पे जो व्यंजक आपका जिसके घात में सिर्फ एक है, यहाँ पे देखिए मूल संख्या है और यहाँ पे मूल संख्या क्या है उसका विपरीत है। अगर हम इसको ऐसे कहें कि मान लीजिए कोई अंक ले लेते हैं, मान लीजिए दो प्लस एक बटे दो ऐसे लिखा हो, मतलब वो संख्या और उसी का विपरीत, मतलब देखिए यहाँ पे दो है और ये एक बटे दो के रूप में, ठीक है। और उसी संख्या का आपको क्या कह रहा है, घात कह रहा है और उसका विपरीत पूछ रहा है, उस स्थिति के लिए आपका ट्रिक जो है काम आने वाला है। तो आपको क्या कर देना है कि जो भी अंक आपको दिया रहेगा, देखिए चूंकि यहाँ पे घन है तो आप इस संख्या के घात में भी घन कर दीजिए, प्लस का माइनस होता है, ये मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है बीजगणित के फार्मूला के अंतर्गत भाग एक में। यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है और तीन ए हो जाता है, मतलब तीन के साथ आपको मल्टीप्लाई करना कर, पड़ेगा उस अंक को जो आपको क्वेश्चन में ज्ञात रहेगा। क्लियर है क्या? तो ये देखिए आपका यहाँ पे ए का मान क्या दिया गया है जी, दो दिया गया है, मतलब आपको क्या करना है, दो के घात में तीन और प्लस है इसलिए माइनस और तीन कर दो गुणा कर दो किसका, जो भी व्यंजक आपको दिया गया था उसका मान का। तो इस प्रकार से हो जाएगा दो दूनी चार दूना आठ और माइनस तीन दूना छः, तो इस प्रकार से आंसर आ जाएगा दो। और ये क्वेश्चन जो है आपको पाँच से सात सेकेंड में बनना है, बनेगा यदि आप प्रैक्टिस अच्छे से कर लेंगे, ये फार्मूला यदि आप अच्छे से याद कर लेते हैं तो आपका जो है ये पाँच से सात सेकंड में क्वेश्चन बनता है भाई। क्लियर है क्या? चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखिए ये तो हो गई हमारे ट्रिक की बात है। अब इसको मैं फार्मूले से, देखिए जो ट्रिक बना है वो ऐसे हवा में नहीं आ गया है, यहीं से बना है जो आपका बेसिक जो तरीका है, जो फार्मूला है। चलिए इसको ब्रेक करते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे तोड़ेंगे आप, अभी कुछ टाइम पहले मैंने फार्मूला बताया था ए की घात में तीन बी की घात में तीन प्लस थ्री ए बी और कोष्टक में ए प्लस बी होता है। अब देखिए यहाँ पे ए का मान दिया है एक्स और बी का मान दिया है एक बटे एक्स। मान के चलिए कि ए बराबर आप यहाँ पे एक्स मान लीजिए और बी बराबर आपका क्या है एक बटे एक्स मान के चलिए, ठीक है। बस आपको क्या करना है, उस फार्मूला में आपको इसको रखना रहेगा। तो इसको तोड़ लेते हैं, चलिए कैसे कर सकते हैं आप। तो देखिए ये कैसे हो जाएगा, एक्स की घात में तीन प्लस एक बटे एक्स की घात में तीन प्लस थ्री। <coughs> जब आप इसे गुणा करोगे तो ये कटने वाला है। देखिए ए का मान है एक्स की घात में तीन और गुणा बी का मान है एक बटे एक्स की घात में तीन, तो ये देखिए ये कट जाएगा। और देखिए इसका मान क्या दिया गया है जी, दो दिया गया है, तो यहाँ पे डायरेक्ट आप क्या कर दो, यहाँ पे कोष्टक के अंदर ऐसे आप क्या कर दो, दो लिख दो। यहाँ तक तो आपको समझ में आ ही गया होगा, उम्मीद कर रहा हूँ मैं। तो देखिए ये मुझे ज्ञात करना है, ये मुझे ज्ञात करना है। और इसका जो ओरिजिनल मान, देखो ये इसका मान क्या दिया है जी, इसका मान दिया है दो की घात में तीन, यही दिया है ना। ये देखिए ए प्लस बी बराबर, तो अरे भाई ये देखिए ये इसका मान दिया हुआ है ना, हमने क्या कहा, ये देखिए ए की जगह में दिया है एक्स प्लस बी की जगह में दिया है एक बटे एक्स की घात में तीन बराबर। अब जब इसको तोड़ोगे तो एक्स की घात में तीन, एक बटे एक्स की घात में तीन प्लस थ्री, और ये दोनों को जब आपस में गुणा करोगे, एक्स लिख लो भाई, ये लो मैं एक बार लिख ही देता हूँ पूरा डिटेल से, ये लीजिए। और इसका मान क्या दिया है मेरे भाई, दो दिया है ना जी, तो ये देखो ये ऐसे कट जाएगा, कटेगा कि नहीं कटेगा। यहाँ पे मान दिया है दो, तो दो की घात में तीन, और इधर देखिए ये आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। अब यहाँ पे देखो यहाँ पे तीन है और यहाँ पे कोष्टक में दो है, तो ये क्या हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा। इधर देखिए दो की घात तीन बराबर आठ, और इस छः को जब आप इधर पक्षांतर करोगे तो माइनस हो जाएगा, और ये तो आपको ज्ञात करना है। तो इस प्रकार से आंसर आएगा आपका दो, यही आया था ना। तो इसी को क्या कर दिया, फार्मूला क्या बना दिया कि जो भी आपको दिया गया है उसके घात में तीन कर दो, और देखो माइनस करके देखो यहाँ पे तो आप कुछ भी वैल्यू रहेगा तो आपस में कटने वाला है, कटने वाला है ना, तो उससे क्या कर दो, तीन के साथ आपका क्या कर दो, वैल्यू का गुणा कर दो। यही मैंने आपको प्रीवियस फार्मूला में बताने का कोशिश किया था। ये देखिए जो भी दिया है उसका घात तीन कर दो और प्लस के जगह में माइनस कर दो, और जो भी वैल्यू दी उसको तीन गुना कर दो। ठीक है क्या, एक दो क्वेश्चन और करते हैं, आपको बिल्कुल समझ में आएगा ही आएगा। ठीक है क्या। अब देखिए <clears throat> ए का मान दे दिया है तीन, अब यहाँ पे देखो यहाँ पे प्लस है ना, तो प्लस है तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमको प्लस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो प्लस वाला फार्मूला में क्या होगा, ए के घात में तीन, अब प्लस है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस, और यहाँ पे क्या करते हैं तीन गुना करके जो भी व्यंजक दिया रहता है उसको लिखते हैं। यहाँ पे ए बराबर क्या दिया गया है भाई मेरे, तीन दिया गया है, तो तीन तीया नौ तीया सत्ताईस हो जाएगा, और यहाँ पे जब तीन गुना तीन करोगे तो तीन तीया नौ हो जाएगा, और सत्ताईस में से नौ जाएगा आपका क्या हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। क्लियर है क्या? तो देखिए आप इसी तरीके से बनाइएगा, आपको जो है बेसिक तरीके से बनाने की आवश्यकता नहीं है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। अभी फिर से देखिए यहाँ पे भी प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, तो माइनस आने वाला है। लेफ्ट में एक फार्मूला लिखते हैं, राइट में एक फार्मूला लिखते हैं। तो लेफ्ट में क्या करते हैं, जो भी व्यंजक दिया रहता है उसका हम क्या करते हैं, घात में तीन लिखते हैं, और दाहिने तरफ जो भी व्यंजक दिया रहता है उसको हम क्या कर देते हैं, गुणा कर देते हैं। तो यहाँ पे ए बराबर दिया है चार, तो देखो भाई चार चौक सोलह चौक का चौंसठ, माइनस का माइनस, और तीन का गुणा करोगे चार से तो तीन चौके बारह हो जाएगा। ठीक है, और चौंसठ में से आप बारह को घटा दीजिए जी, आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है क्या? बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का। ठीक है, कर लेंगे। चलिए घटा के भी दिखाना पड़ेगा क्या, कर लेंगे भाई, इतना तो आप कर ही सकते हैं। चार में से दो गया दो, छः में से गया पाँच, इतना तो आप कर सकते हैं भाई, इतना तो करना पड़ेगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो देखिए <clears throat> क्वेश्चन में कुछ भी दिया रहे, आपको बस अपने लॉजिक के बने रहना है। जैसे कि यहाँ पे वर्गमूल में दे दिया है तो आपको घबराना नहीं है। आपको क्या करना है भाई, देखो यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, तो आप बीच में लगा लीजिए माइनस। इधर वाला जो भी वैल्यू दिया गया है उसका आप क्या करना है, आपको ये पाँच है भाई, ठीक है, इसका आपको तीन गुना करना रहता है और इधर उसी का आपको क्या कर देना है, यहाँ पे घात और यहाँ पे उसका तीन गुना करना रहता है, यही होता है। तो देखो पाँच के जब आप इसका इसको कैसे लिखते हैं, जैसे under root five under root five under root five ऐसे ही गुणा करते हैं ना, घात तीन बार मतलब तीन बार लिखोगे। ये देखिए अंडर रूट वाले क्वेश्चन में क्या होता है, कई बार लोगों को लगता है अंडर रूट वाला है थोड़ा कम ज़्यादा कठिन होगा, छोड़ देता है, ऐसा बिल्कुल नहीं भाई। देखो दो दो का जो हम ऐसे पेयर बनाएंगे, देखो under root five under root five क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, और फाइव अंडर रूट फाइव में से थ्री अंडर रूट फाइव को घटाना है, तो देख लो भाई पाँच में से तीन गया दो, तो इस प्रकार से आंसर आ जाएगा दो की घात दो और आपका आ जाएगा वर्गमूल पाँच, ये आपका आंसर आ जाएगा, दो वर्गमूल पाँच आ जाएगा। कर लेंगे। तो ये था भाई क्या था हमारा, जब प्लस वाला था। एक आध क्वेश्चन हम क्या करते हैं माइनस वाला भी कर लेते हैं, हालांकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, फिर भी एक आध क्वेश्चन तो कर ही लेते हैं। <clears throat> मैंने देखा कि जो संख्या यहाँ पे लिखा गया उसी संख्या के यहाँ पे घात के रूप में लिखा है, मतलब मेरे दिमाग में क्या छप जाना चाहिए कि जो भी वैल्यू दिया गया उसी पर खेलना है। माइनस को हम सबसे पहले प्लस में चेंज करते हैं, इधर जो भी व्यंजक दिया गया है, ठीक है, माइनस की जगह हमने क्या कर दिया, इसे प्लस लिखा, इधर जो व्यंजक लिखा उसका तीन के उसको घात तीन कर दो और इधर उसी संख्या को क्या कर दो, तीन गुना कर दो, तो चार चौक सोलह चौका चौंसठ और चार तिया बारह, और इसको जब आप करेंगे तो आ जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स। कोई दिक्कत है क्या? कर लेंगे, बिल्कुल बनना चाहिए भाई, है नहीं, आसान है, सरल है। आप इसके लिए पाँच के लिए, छः के लिए, सात के लिए इसको अभी करके देखिएगा, ठीक है। हमने फार्मूला बता दिया है, फार्मूला को आप कहें तो मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ, देखिए माइनस रहता है तो भाई यहाँ पे देख लो प्लस हो जाता है, और उसके बाद बाकी चीज़ें सेम है, जो भी व्यंजक दिया गया है उसका घात में तीन और उसी व्यंजक का क्या करना है आपको तीन गुना करना है। हाँ, आप यदि बेसिक तरीके से कहेंगे तो भाई मैं बेसिक तरीके से ही बता देता हूँ। जब आप इसको तोड़ेंगे तो देखिए ए की घात में तीन, बी की घात में तीन, माइनस तीन ए बी और ए माइनस बी। रही बात ए की बात, यहाँ पे एक्स है तो एक्स लिख लो, और बी का जगह पे एक बटे एक्स है तो एक बटे एक्स लिख लो, घात में तीन करोगे, जब आप इसको तोड़ोगे तो एक्स की घात में तीन minus minus one upon x की घात में तीन, ठीक है, उसके बाद माइनस तीन गुना करोगे एक्स गुना करोगे एक बटे एक्स की घात में तीन, इधर भी तीन, और देखिए जब ये वैल्यू को करोगे तो इसका मान कितना दिया है जी फोर, तो ये देखिए मैंने ऐसे फोर लिख दिया है। क्लियर है क्या? कर लेंगे। यहाँ पे देखिए ये तो भाई आपस में कट जाएगा, यहाँ पे देखिए इसका मान दिया है चार, तो चार की घात में तीन बराबर, ये तो मुझे ज्ञात करना है, इसको मैं रोक के रखता हूँ, और इधर हो जाएगा माइनस में चार तिया बारह, ये देखो चार चौक सोलह चौक चौंसठ हो जाएगा, जब इस तरफ ऐसे घूम के आएगा तो माइनस हो जाएगा प्लस, तो देख लो आपका सेवेंटी सिक्स आंसर आ गया। तो बेसिक भी मैंने बता दिया है फार्मूला से, <clears throat> माफ़ करिएगा, और ट्रिक से ही मैंने बता दिया है, तो आप प्रैक्टिस अपने हिसाब से कर लीजिएगा।
अब देखिए हमको फार्मूला में बचपन से पढ़ते आए हैं एक्स मतलब एक्स के स्क्वायर मतलब यहाँ पे है ए प्लस बी के स्क्वायर से है, और एक्स की घात में तीन का मतलब यहाँ पे ए प्लस बी के घात में तीन, और इसी में कभी कभी क्या रहता है ए माइनस बी का भी स्क्वायर रहता है और यहाँ पे ए माइनस बी का भी स्क्वायर रहता है। जैसा क्वेश्चन में ज़रूरत रहता है उसके हिसाब से हम क्या कर लेते हैं, वर्ग और घन का प्रयोग करते हैं। लेकिन हमको पाँच का घात में एक्स की घात में पाँच, एक्स की घात में छः, एक्स की घात में सात, इसके लिए अलग से फार्मूला की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि हम ये दो और तीन के मदद से ही हम बाकी चीज़ें बना सकते हैं। तो कभी-कभी क्या करता है, डायरेक्ट घात में दो और घात में तीन वाला नहीं पूछ लेता है, वो पाँच सात छः ऐसा चीज जो है घात वाला को बनाता है, क्योंकि ये थोड़ा सा उसके कंपेयर में थोड़ा सा टफ हो जाता है। यदि लॉजिक पता नहीं रहता तो वहाँ पे, क्योंकि देखिए ये डायरेक्ट फार्मूला तो है नहीं जी, दो अलग-अलग फार्मूले से मिलके बना हुआ है, तो थोड़ा सा ये क्या लगता है, थोड़ा सा कठिन लगता है लोगों को, लेकिन एक्चुअल में कठिन है नहीं। देखिए x की घात पाँच कैसे लाया जा सकता है, तो यदि हमको पता होगा तो x की घात में दो और x की घात में यदि मैं तीन को ऐसे तोड़, देखियो हमारे पास क्या है, दो और तीन है <clears throat> और दो और तीन से पाँच बनाओ कह रहा है जी। हमको x का वर्ग का फार्मूला पता है, x की घात में तीन का फार्मूला पता है, मतलब दो और तीन पता है, और दो और तीन से पाँच कैसे बनाया जा सकता है बोलोगे तो आप क्या करोगे, दोनों को जोड़ दो बोलोगे। और देखिए जब ये फार्मूला है, जब आधार x यहाँ पे क्या है, आधार है, और दो और तीन आपका क्या है, घात है, तो ये फार्मूला है कि आधार यदि बराबर हो, देख लीजिए आधार बराबर है x x, और तो आधार यदि बराबर हो तो घातें आपस में क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। कहने का मतलब इसका मतलब होता है x की घात में दो धन तीन करोगे तो ये हो जाएगा x की घात में पाँच। अब देखिए इस चीज़ को मैं प्रूफ करके आपको दिखा भी सकता हूँ कैसे। देखिए मान लेते हैं दो की घात में तीन है, ठीक है, दो की घात में तीन और दो की घात में दो का मान बताइए, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका दो की घात में पाँच। अब देखिए इसको सिद्ध कैसे कर रहा हूँ। <clears throat> दो की घात तीन बराबर होता है आठ और दो की घात दो बराबर होता है चार, और आठ गुणा चार करोगे तो होता है बत्तीस, होता है ना। अब देखिए हमने यहाँ पे दो बार अलग अलग गुणा करके लाया आंसर। अब इसी को हम यदि डायरेक्ट ऐसे सोचते तो दो की घात पाँच बराबर क्या होता है, दो दूना चार दूना आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस। अब देखिए यहाँ पे आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, लेकिन सबको तो जबानी याद रहता है ना, दो की घात दस तक तो पता ही रहता है, क्योंकि one two one zero two four होता है। और ये हमारे क्या है, जब हम कंप्यूटर के भाषा में जब उसका मात्रा को पढ़ते हैं तो वो हमेशा वन जीरो टू फोर के में ही बढ़ता है, के बी से एम बी, एम बी से फिर आपका जी बी, फिर टी बी, है नहीं ऐसा। <clears throat> तो देखिए दो की घात पाँच बराबर ही बत्तीस होता है, और आप इस तरीके से यदि छोटे छोटे टुकड़ों में करें करें तो ही बत्तीस होता है। तो यहाँ पे समझने वाली बात क्या थी कि पाँच को हमने ऐसे तोड़ा दो और तीन में कि हम दोनों के यदि गुणा कर दें तो हम हमारा क्या होता है, आधार बराबर हो तो घातें जुड़ जाती है। नोट कर लीजिएगा भाई, आधार बराबर हो तो घातें हमारी क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। इस प्रकार से करने से हमारा आंसर आ जाएगा। अब देखिए मैं क्या करूँगा, एक बार x का वर्ग निकालूंगा, एक बार x की घात में तीन निकालूंगा, और दोनों का आपस में गुणा करने से ही मेरा ये आंसर आने वाला है।
यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं होगा, नहीं होगा, क्योंकि अभी देखिए अभी एक आध और क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको भी जो है बैठ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे आपका प्लस चल रहा है तो आप क्या करिए, x plus one upon x का वर्ग एक बार निकाल लीजिए, उसी प्रकार से x plus one upon x की घात में तीन निकाल लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। और अभी मैंने आपको दोनों का फार्मूला बताया है, बताया है ना। देखिए <clears throat> x plus one upon x का वर्ग का फार्मूला होता है, देखिए जब यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस हो जाता है, और घात में जब जब वर्ग वाला, जब घात वाला फार्मूला रहता है उसमें कहता है कि जो भी व्यंजक दिया है उसका क्या कर लो, आप वर्ग कर लो, क्योंकि क्वेश्चन में भी यहाँ पे भी वर्ग है इसलिए यहाँ पे भी वर्ग हो जाता है, और उसमें से दो आपको घटा दो। यदि इसको आपको बेसिक जानना है, फार्मूला जानना है, डिटेल से देखना है, तो आपको मैं फिर से कह रहा हूँ आई बटन क्लिक में जाके भाग एक देख लेना, मैं उसको अभी यहाँ पे डिटेल से नहीं बताऊँगा, डायरेक्ट ट्रिक बता रहा हूँ। ये देखिए ये होता है। अब इसको यदि आप सॉल्व करोगे तो देख लो भाई, पाँच का वर्ग करोगे तो पाँच पंचा पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस में तो दो घटाओगे तो आपका क्या हो जाएगा, तेईस आ जाएगा। क्लियर है क्या? आगे अगर हम बढ़ते हैं तो मुझे इसका क्यूब भी निकालना है। ये देखिए जब आप इसका क्यूब निकालोगे तो क्यूब का फार्मूला तब भी बताया हूँ आपको क्या होगा। सबसे पहले प्लस है तो माइनस लिख लो भाई। एक बार आप क्या करोगे, पाँच एक हाथ में तीन करोगे, और एक बार आपको क्या करोगे, तीन गुना कर दोगे पाँच का, तो पाँच पंचा पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस हो जाएगा, और पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, और एक सौ पच्चीस में से पंद्रह घटाओगे तो एक सौ दस आ जाएगा। इस प्रकार से देख लीजिए हमने दोनों का मान निकाल लिया है, ये निकल गया और मेरा ये निकल गया। अब इन दोनों का मैं यदि गुणा कर दूंगा तब मुझे क्या मिल जाएगा, एक्स की घात में पाँच मुझे मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ कैसे करना है। ये देखिए अब इसका आपको गुणा करना है, तो कोष्टक को तो हल करना आता है आपको, इसका इसके साथ गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा भाई, एक्स की घात में पाँच आ जाएगा। अब इसका एक बार इसके साथ गुणा करोगे तो देखो कैसे हो जाएगा, ये ये क्या हो जाएगा, एक बटे एक्स बचेगा। कैसे, अब इसको भी मैं डिटेल से लिख देता हूँ, एक्स बट ये देखो इस प्रकार से आप नहीं करोगे जी, ये देखो तो यहाँ पे दो से दो तो कट जाएगा लेकिन एक तो बचेगा ना, है ना, तो ये एक बटे एक्स बचा। ठीक है भाई। अब देखिए इसको अब अब एक बार दूसरे वाला वैल्यू को इसके साथ गुणा करोगे तो क्या बचेगा, देख लो ऊपर में क्या है, एक्स की घात में तीन है, और आप इसको ऐसे गुणा करोगे तो देख लो दो से दो, तीन में से दो तो चले गए, एक बचेगा ना, मतलब यहाँ पे एक्स बचेगा। तो ये देखो मैंने एक्स लिख दिया, और अब जब आप इसका इसके साथ गुणा करोगे तो बचेगा आपका एक्स की घात में ऐसे पाँच। क्लियर है क्या? मुझे क्वेश्चन में ये ये देखो जब आप इधर गुणा कर रहे हो तब आपको इधर भी गुणा करना पड़ेगा, मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, तेईस में एक सौ दस का गुणा करना पड़ेगा। भाई जब आप इन दोनों का लेफ्ट साइड का गुणा कर रहे हो तो राइट साइड का भी तो गुणा करना पड़ेगा ना। अब देखिए मुझे ये और ये x की घात में पाँच प्लस एक बटे एक्स की घात में पाँच का वैल्यू चाहिए ना, और देखिए इसका मान क्वेश्चन में दिया गया है, देखो फाइव दिया गया है ना, तो देखिए क्या करना पड़ेगा, आपको पक्षांतर करना पड़ेगा। ठीक है, देखिए मैंने लिख दिया है, ये देखिए सब कुछ जब आप कर लेंगे तो इन दोनों का मान आप लिख दीजिए, यहाँ पे फाइव आएगा, और फाइव को इस तरफ ऐसे पक्षांतर कर दीजिए तो प्लस हो जाएगा माइनस फाइव, इस प्रकार से आंसर आएगा आपका पच्चीस पच्चीस। ठीक है ना, पच्चीस तीस था उसमें से पाँच गया तो आंसर क्या आ जाएगा पच्चीस पच्चीस।
अब आप चाहो तो देखिए रटना मत भाई, मैं फार्मूला बता दे रहा हूँ डायरेक्ट कैसे करना है, लेकिन आप वहाँ पे यदि याद नहीं आएगा तो आप उसको रटने की कोशिश मत करना, सिर्फ समझना कि भाई पाँच को कैसे तोड़ सकते हैं। तो देखो अभी मैं फार्मूला यहाँ पे लिख रहा हूँ जी, क्योंकि आपको प्रैक्टिस कराना है। आपको तो डायरेक्ट ये दिखेगा कि भाई प्लस है तो आंसर ये आएगा और ये रहेगा तो आपका आंसर ये आएगा, फिर इन दोनों का गुणा करना रहेगा, ठीक है। तो देखिए फार्मूला कैसे बना, एक बार इसी वैल्यू का आपको क्या करना रहेगा, प्लस है तो माइनस, देखो क्या कर रहा हूँ मैं आपको डायरेक्ट याद करा रहा हूँ। मैंने कहा पाँच को तोड़ सकते हो दो और तीन में, तो क्या करो आप, तो दो के लिए क्या फार्मूला है, तो देखो प्लस को लिखो माइनस और वर्ग रहता है तो ऐसे घात में दो करते हैं और प्लस के जगह में माइनस दो करते हैं, ये निकालोगे। घात तीन के लिए क्या करते हैं, एक ही घात में तीन हो जाएगा, प्लस का माइनस होगा और तीन ही होगा, होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा, ये दे लीजिए। और हम क्या करते हैं, इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तभी तो दो और तीन का जब गुणा करेंगे, घात के रूप में कह रहा हूँ ना भाई, ऐसा दो तीन छः होता है सर, पाँच कैसे, ऐसा मत समझना। ये एक्स की घात में दो और एक्स की घात में तीन है और आपस में गुणा करोगे तो योग होता है। अभी मैं बता चुका हूँ इसको डिटेल में, मैं फिर से रिपीट नहीं करूँगा इसको। और क्या करना रहेगा आपको, आखिरी में इसको आपको क्या कर देना है, घटा देना है, चाहे प्लस वाली स्थिति में रहे चाहे माइनस वाली स्थिति में रहे, समझ गए क्या, ये बीच में गुणा है भाई, क्लियर है क्या, समझ गए। यदि फास्ट हो रहा होगा तो स्पीड को थोड़ा स्लो कर लीजिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आंसर आ गया पच्चीस पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसको आप चाहो तो देखिए मैं पहले डायरेक्ट बताता हूँ, फिर उसके बाद आपको डिटेल ही बता सकता हूँ। फिर से मुझे क्या दिखा, यहाँ पे घात में पाँच है, मेरे दिमाग में चल रहा है कि भाई दो और तीन आएगा, तो मेरे दिमाग में क्या फार्मूला चलना चाहिए कि भाई जो भी वैल्यू आएगा उसको आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए एक बार वर्ग करना पड़ेगा। तो एक बार आप चार का वर्ग करोगे, करोगे ना, प्लस है तो वहाँ पे माइनस टू करोगे। उसी प्रकार से तीन के लिए क्या करोगे, चार की घात में तीन करोगे, प्लस है तो माइनस करोगे और उसका तीन गुना करोगे। और मैंने क्या कहा था, चाहे प्लस आए चाहे माइनस आए, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो भी वैल्यू रहेगा उसको आपको क्या करना रहेगा, गुणा करके घटाना पड़ेगा। ये बीच में गुणा है तो बॉडमास के हिसाब से पहले आपको गुणा करना पड़ेगा, फिर आप आखिरी में घटाना भाई, पहले घटा मत देना, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे देखिए चार चौक सोलह और सोलह में से दो यहाँ पे चौदह आएगा। चार चौक सोलह चौक चौंसठ और चौंसठ में से जब आप बारह घटाओगे तो अभी कुछ देर पहले हम लोगों ने देखा था कि बावन आता है, और चौदह और बावन का गुणा करने के बाद आपको चार को घटाना है, तो चौदह का पहाड़ा पढ़ने आता है तो बिल्कुल पढ़ दीजिए, चौदह दूनी अट्ठाईस और चौदह पंचे सत्तर, तो देखो ये हो जाएगा सात सौ अट्ठाईस आ जाएगा, और सात सौ अट्ठाईस में से चार को घटाओगे तो आ जाएगा सात सौ चौबीस। क्लियर है क्या? तो ऐसे बनाओगे भाई तो आपका फटाफट बनेगा और ये आपका प्रैक्टिस से बनेगा, है नहीं। कर तो वही रहे हैं, बस हम लोग लिखने का काम कम कर रहे हैं, जितना कम पेन चलाओगे उतना आपका टाइम बचत होगा। अब इसको मैं डिटेल से बता देता हूँ। प्लस दिखा तो एक बार मैं प्लस करूँगा और प्लस के केस में हमेशा क्या होता है, माइनस होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए वर्ग माइनस टू करोगे तो ये देखिए चार चौक सोलह और सोलह में से दो गए आपका, देख लो यहाँ पे मैंने लिख दिया है, हालांकि नहीं लिखा तो आप तो समझ गए होंगे, चार चौक सोलह में से दो गए आपका आ जाएगा चौदह। यहाँ पे करोगे तो एक ही घात में तीन माइनस थ्री ए, तो उसका क्या हो जाएगा, तो ये देखिए मैं यहाँ फिर से लिख देता हूँ, यहाँ पे यहाँ तक पूरा पहले मैं कॉपी कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए इसका क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह में से दो गया चौदह, यहाँ पे आप गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा, चार चौक सोलह चौक चौंसठ में से बारह गया आपका हो जाएगा बावन। अब यहाँ पे देखिए जब आप इन दोनों का गुणा करेंगे तो भाई आपको इधर भी तो गुणा करना पड़ेगा चौदह और बावन का। और यहाँ पे देखिए ये आपका एक्स्ट्रा है, मुझे सिर्फ ये और ये चाहिए, ठीक है। तो इधर जब आप गुणा करोगे तो सात सौ अट्ठाईस आएगा और आपका x plus one upon x का मान दिया है फोर, इधर जाएगा पक्षांतर होकर तो आपका हो जाएगा माइनस। तो इस प्रकार से आपका आंसर आ जाएगा सात सौ चौबीस। ये देखिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जब यहाँ प्लस रहेगा तो ये माइनस हो जाता है, ये प्लस रहेगा तो ये माइनस हो जाता है, और आपका ये वाला जो केस है वो दोनों स्थिति में रहेगा, चाहे प्लस रहे चाहे माइनस रहे। मैं आपको माइनस वाला भी करके दिखाऊंगा। ये देखिए अब यहाँ पे समझिए, फिर से मुझे x की घात में पाँच मिला, मतलब x की घात में दो और x की घात में तीन, बट यहाँ पे थोड़ा सा परिवर्तन आएगा, उस परिवर्तन को आपको समझना है। क्या मेरे पास क्या दिया भाई, x minus one upon x का मैं वर्ग करूंगा और x minus one upon x की घात में क्यूब करूंगा। तो देखिए जब घात में विषम संख्या हो ना तो माइनस का माइनस ही रहता है, लेकिन जब घात में सम संख्या हो तो माइनस का क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। देखिए आप सबने बचपन ये फार्मूला पढ़ा होगा, ए माइनस बी का वर्ग के केस में क्या होता है, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग होता है, आप समझ रहे हो ना। हाँ माइनस में टू ए बी जरूर होता है और माइनस में टू ए बी का तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। कहने का तात्पर्य क्या है कि यहाँ पे आपको क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा आपका चार का वर्ग और माइनस का इधर आके क्या हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा। और देख लीजिए यहाँ पे क्या लिखा है दो। क्लियर है क्या? तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे क्या बचेगा, प्लस मिलेगा। जब आप, अरे बाबू लोग इसको समझ गए ना कैसे करना है, ठीक है ना। तो ये क्या हो जाएगा, चार का वर्ग और प्लस दो, ठीक है ना। ये देखिए तो ये हो जाएगा आपका चार चौक सोलह और सोलह दो अठारह। उसी प्रकार से जब आप इसका घन करते हैं ना, x minus one upon x का क्यूब का, तो देखिए ये भी माइनस, ये भी माइनस और बाकी सब माइनस ही रहता है। तो हमारे पास फार्मूला क्या निकल के आता है, माइनस का हो जाता है भाई मेरे प्लस। क्लियर है क्या? इसका अगर मान कहें तो हमारा क्या हो जाएगा अठारह, चार चौक सोलह दो अठारह, और ये देखो चार चौक सोलह चौक चौंसठ और फिर चार तिया बारह करोगे तो आपका क्या हो जाएगा छिहत्तर। क्लियर है क्या? अब इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे तो आपको इन दोनों का भी तो आपस में गुणा करना पड़ेगा। तो चलिए हम इन दोनों को आपस में गुणा करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसके साथ गुणा करोगे तो प्लस, इसके साथ गुणा करोगे तो माइनस, इसके साथ गुणा करोगे तो प्लस और इसके साथ गुणा करोगे तो आपको क्या मिलेगा माइनस। मुझे प्रश्न में सिर्फ यही ज्ञात करने को कहा गया है इन दोनों को, ये मेरे लिए एक्स्ट्रा है और इनका मान भी दिया गया है। देखो भले ही आगे पीछे लिखा हुआ है लेकिन x minus one upon x का मान तो फोर होता है ना। इधर आपको क्या कर देना है अट्ठारह गुना छिहत्तर और ये माइनस होकर इधर आके क्या हो जाएगा प्लस फोर। क्लियर है क्या? तो अट्ठारह अट्ठारह छक्के पढ़ लीजिए और अट्ठारह सत्ते पढ़ लीजिए, ठीक है। तो आपका आंसर आ जाएगा। देख लेते हैं कितना आ जाएगा, गुणा करके देखता हूँ मैं, एक सौ छब्बीस <clears throat> है ना, आ, और ये हो जाएगा आपका तेरह अड़सठ आ जाएगा ये, ठीक है। और इसमें आपका क्या हो जाएगा ये, माफ़ करिएगा साठ आएगा जी, ठीक है। तो ये देखिए अट्ठारह गुणा छिहत्तर कर लीजिए, ठीक है, और इस तरफ आ जाएगा मेरा फोर, ये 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 जो माइनस इस तरफ आके प्लस फोर हो जाएगा ना जी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे प्लस फोर कर दिया है। ओ ओ कुछ गड़बड़ है क्या? सॉरी सॉरी, ये ये प्लस फोर आएगा यहाँ पे, ये ये देखिए, माफ़ करिएगा मुझे, ये देखिए इसको आगे पीछे इसलिए मुझे माइनस का मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो गया कि अरे भाई मैं भी ह्यूमन बीइंग हूँ, मेरे को भी थोड़ा सा कभी कभी हो जाता है, ठीक है। ये देखिए इसका मान फोर दिया गया है तो इस तरफ आएगा तो ये माइनस हो जाएगा भाई, है ना, ये माइनस हो जाएगा तो आ जाएगा आपका one sixty one three six eight minus four, तो इस प्रकार से आ जाएगा आपका तेरह चौंसठ आपका आंसर आएगा। क्लियर है क्या? चलिए बात कर लेते हैं। ये देखिए माइनस है तो भी माइनस ए करना पड़ेगा और प्लस है तो भी आपको करना ही पड़ेगा। बस यहाँ पे देखिए माइनस का प्लस, माइनस का प्लस, और यहाँ पे आ जाता है आपका माइनस वन का माइनस वन, चाहे प्लस रहे चाहे माइनस रहे, ठीक है क्या। और हालांकि मैंने पहले ही कहा कि इसको आपको रटने की आवश्यकता नहीं है, आपको यदि ये पता रहेगा तो आप, आप ये इसको और रटने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी मैंने इसको अपने तरीके से लिख दिया है, आपकी अपनी मर्जी है कैसे बनाना है। नेक्स्ट देखते हैं कैसा हो जाएगा ये। फिर से अब मैं इसको डायरेक्ट बना के आपको दिखा रहा हूँ। देखिए माइनस है तो ये आपका क्या हो जाएगा, जब आप इसको वर्ग करोगे तो ये क्या कैसे निकलेगा, फाइव का स्क्वायर प्लस टू निकलेगा, तो इस प्रकार से ये सत्ताईस हो जाएगा। इसके लिए करेंगे तो क्या हो जाएगा, फाइव का क्यूब हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा प्लस, और तीन गुना पाँच करोगे तो पाँच पंचे पच्चीस, पंचे एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस में पंद्रह जोड़ोगे आप तो हो जाएगा आपका एक सौ चालीस, ठीक है क्या। इन दोनों का आपस में गुणा करेंगे और गुणा करके हम क्या कर देंगे, माइनस फाइव कर देंगे, क्योंकि प्लस रहे चाहे माइनस रहे दोनों स्थिति में आपका माइनस होता है। तो सत्ताईस गुणा एक सौ चालीस, ये देखिए सत्ताईस गुणा एक सौ चालीस और माइनस फाइव करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, और आपका आंसर आ जाएगा थ्री डबल सेवन फाइव करके देखिएगा, ठीक है क्या, थ्री डबल सेवन फाइव आपका आंसर आएगा। क्लियर है क्या। <clears throat> चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का। ये देखिए फिर भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है, आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा, मैंने डायरेक्ट तरीका करके बता दिया है, बाकी गुणा भाग आप कर लीजिएगा, ठीक है क्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए घात छः वाला देख लेते हैं। अभी तक हम लोगों ने फाइव देखा, अब छः, इसके लिए मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। देखिए एक्स की घात में छः कैसे लाया जा सकता है, तो भाई अभी मैंने कहा घातें बराबर हो, आधार बराबर हो तो घातें आपस में क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। तो ये देखिए एक्स की घात में क्या हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री करोगे तो इस प्रकार से एक्स की घात में भी छः आ जाएगा, और मुझे यही चाहिए। दूसरा, एक्स की घात में यदि मैं तीन निकाल लूँ और यदि मैं उसका वर्ग कर लूँ तो इसके लिए भी फार्मूला होता है कि घात के ऊपर यदि घात लगा तो आपस में गुणा हो जाता है। कैसे, देखिए मैं इसको आपको प्रूफ करके मैं इसको दिखा चुका हूँ।
दो वाला में करके दिखाया था ना अभी। अब देखिए वर्ग का वर्ग कैसे प्रूफ करके दिखाएंगे। ये हो जाता है आपका x की घात में तीन गुना दो, तो इस प्रकार से हो जाता है x की घात में छः। देखिए मान लो x का मान यहाँ पे दो लेके चलते हैं, ठीक है, तो दो की घात में तीन और उसके ऊपर में दो, तो देख लो दो दूनी चार दूनी आठ और आठ का वर्ग होता है आपका भाई चौंसठ। और उसी प्रकार से यदि हम कहें दो की घात में डायरेक्ट छः कहें तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौंसठ। तो इस प्रकार से नोट करने वाली बात क्या होता है कि जब आपका आधार बराबर हो तो घातें आपस में जुड़ जाती है, और दूसरा नियम कि यदि आपके घात के ऊपर में घात हो तो उसका आपस में क्या हो जाता है, गुणा हो जाता है। घात के ऊपर घात आपस में गुणा होता है, तो आप एक बार x की घात का तीन को फार्मूला निकालिए और आपस में गुणा कर दीजिए, या x के घात में तीन का डायरेक्ट आप वर्ग कर दीजिए तो भी आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है क्या? इसको नोट करना जरूरी है भाई, नोट कर लीजिएगा। तो देखिए दोनों ही स्थिति में मुझे आपको x की घात में तीन तो निकालना ही पड़ेगा। और देखिए जब यहाँ पे प्लस है तो इधर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो देखिए तीन के घात में तीन माइनस तीन गुना तीन, यही आपका आने वाला है। क्लियर है क्या? इतना तो आप कर ही लेंगे, यहाँ तक तो आपको करना ही पड़ेगा। तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, और सत्ताईस में से तीन तीन नौ को घटाओगे तो आपका आ जाएगा अट्ठारह। इस प्रकार से आपका मान यहाँ पे आ जाएगा अट्ठारह। क्लियर है क्या? अब देखिए मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आप कौन से तरीके से बनाएंगे। तो मैं पहला तरीका यहाँ पे लिख देता हूँ। पहले मान लीजिए मैं वर्ग वाला बनाता हूँ, तो वर्ग वाला बनाऊंगा तो वर्ग को कैसे तोड़ते हैं, तो वर्ग को जब कैसे तोड़ोगे भाई, तो देखिए एक्स की घात में छः हो जाएगा, प्लस ये भी एक्स की घात में छः हो जाएगा, और प्लस टू ए बी करेंगे तो एक्स की घात में तीन और एक बटे एक्स की घात में तीन हो जाएगा, तो देखिए कट जाएगा। इस प्रकार से मेरे यहाँ पे क्या मान आया था, अभी अट्ठारह आया था। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अट्ठारह का वर्ग करूँगा। अब ये देखिए ये जो प्लस टू है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। तो आपका अट्ठारह का वर्ग कितना होता है, तीन सौ चौबीस होता है, और तीन सौ चौबीस में से जब दो घटाओगे तो आंसर क्या आ जाएगा, तीन सौ बाईस। क्लियर है क्या? ये हो गया एक तरीका, ठीक है ना। वर्ग को तो आप तोड़ ही सकते हो। अब इसी को हम ऐसा कहते हैं कि भाई देखो यहाँ पे तो आपका मान आ जाएगा अट्ठारह, या देखो या कुछ भी मान आता तो जो भी मान आ रहा है उसी में से आपको क्या करना है, दो आपको घटाना है, इसीलिए मैंने इसे फार्मूला के रूप में लिखा है, ठीक है ना। इसका यहाँ पे वर्ग लिखना भूल गया हूँ भाई मैं, माफ़ करिएगा। यहाँ भी वर्ग करोगे तो भाई देखो यहाँ पे आप इसको मत देखो ना जी, आप ये सोचो ना भाई एक वर्ग रहता है तो उसके लिए क्या फार्मूला है, तो भाई एक, या आप इसी को अभी हम लोग कुछ देर पहले बनाए थे ना, जब आप तोड़ते हैं तो क्या करते हैं, जो भी वैल्यू दिया रहता है उसका आप क्या कर लो, वर्ग कर लो, और प्लस के जगह में माइनस टू और प्लस के जगह में माइनस और दो आपको घटाना है। अभी अभी कुछ टाइम पहले वर्ग वाला भी फार्मूला देखे थे ना, तो ये देखिए हम ऐसा भी करके बना सकते हैं। लेकिन दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ, फिर आप जज करिएगा कि आपको इस तरीके से बनाना है कि इस तरीके से बनाना है। क्लियर है ना? ये कोई कन्फ्यूज़न तो नहीं है। मैं आपको कहा कि जो भी दिया गया भाई दो तरीका है, या तो आप वर्ग विधि से बनाइए या गुणनफल विधि से बनाइए, आपका आंसर आ जाएगा। जब आप वर्ग वाला करते हैं तो क्या करते हैं, जो भी संख्या आता है उसका हम क्या निकालते हैं, वर्ग निकालते हैं, और प्लस की जगह में माइनस और माइनस की जगह में प्लस टू करते हैं। लेकिन गुणा वाला केस में हमको कैसा करना पड़ेगा, दोनों का आपस में क्या करना पड़ेगा, गुणा करना पड़ेगा। तो अभी इसका मान क्या आया है जी, इसका मान अभी हमने निकाला है अठारह आया, देख लो।
अठारह आया तो अठारह गुणा अठारह कर दिए, ठीक है। अब इसको कैसे तोड़ोगे, तो भाई एक बार इसके साथ करो और एक बार इसके साथ करो, तो इसका आ जाएगा एक्स की घात में छः, और जब आप सेकंड वाले के साथ करोगे तो ये कट जाएगा आपस में, और देखो ये ये कट जाएगा, ऐसे गुणा होगा तो और बचेगा केवल घात वाला अपना ऊपर वाला। फिर भी मैं आपके मनुस्थिति को देखते हुए मैं लिख देता हूँ भाई, ये लो ये लो, उसके बाद इन दोनों का करोगे तो फिर वही बात है, ये देखो, और ये लास्ट वाला क्या हो जाएगा, एक बटे एक्स की घात में छः हो जाएगा। अब देखो ये कटेगा कि नहीं कटेगा, ये देखो तो यहाँ पे भी एक बचेगा, यहाँ पे भी एक बचेगा, और बाकी सब तो चीज़ें सेम है। तो इस प्रकार से देख लो आपका यहाँ पे बचेगा सिर्फ एक्स की घात में छः प्लस दो, और यहाँ पर बचेगा एक्स की घात में छः, और इधर मैंने अभी बताया तीन सौ चौबीस होता है। अब प्लस को इधर भेजोगे तो माइनस, इस प्रकार से तीन सौ बाईस आंसर आ जाएगा। अब आपको डिसाइड करना है कि वर्ग विधि से बनाना है कि गुणनखंड विधि से बनाना है, मैंने दोनों तरीका बना दिया है, कोई दिक्कत तो आप चाहो तो इसको डायरेक्ट देखो, हालांकि मैं फार्मूला रटवाने के, के पीछे तो नहीं भागता हूँ, फिर भी देखिए एक्स की घात में छः बनाने के लिए हमने क्या किया है, हम लोगों को क्या करना था, हम वर्ग विधि से यदि बनाते हैं तो पहले हमको ये निकालना पड़ेगा ए की घात में तीन माइनस तीन ए, उसका जो भी वैल्यू आएगा, ठीक है ना, जो भी वैल्यू आएगा उसमें से आप क्या कर दीजिए, वर्ग करके दो घटा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है क्या। वर्ग कर दीजिए पूरे का, क्योंकि जो भी वैल्यू आएगा उसको हम वर्ग करेंगे और उसमें से आपको दो क्या करना रहेगा, घटाना रहेगा, ठीक है ना। चलिए <clears throat> बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब देखिए सात वाला आ गया, सेवन वाला, तो सेवन को कैसे तोड़ सकते हैं, हमारे पास दो और तीन रुपए का सिक्का है मान लीजिए, और आपको सात रुपये बनाना है तो कैसे बनाओगे, दो दो का दो और एक करोगे तीन, तभी तो दो दो चार और तीन सात होगा, ठीक है क्या। आप एक बार दो का निकालिए फिर उसको गुणा कर लीजिए, या आप चाहो तो हमने तो वर्ग वाला भी देखा क्योंकि हमारे पास वर्ग का फार्मूला है, दो की घात में दो कर लो और आप और क्या कर लो तीन कर लो, तो इस प्रकार से देख लीजिए आपका सात आ जाएगा। यदि आप उसको घात के रूप में दिखाऊँ तो मैं कहूँ ऐसे, फिर कर लो इसको ऐसे और आप कर लो इसको ऐसे, देखिए घात का घात गुणा हो जाएगा तो एक्स की घात में चार आ जाएगा, और इधर तो एक्स की घात में तीन है ही है, और दोनों को जोड़ोगे तो एक्स की घात में सात आ जाएगा। क्लियर है क्या, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो भाई देखो पहले हम वर्ग निकालते हैं, और वर्ग के लिए क्या फार्मूला है, हमारे पास जो भी व्यंजक दिया है उसका वर्ग कर लो, प्लस है तो माइनस कर लो और दो कर लो, तो तीन तीन नौ और नौ में से दो गया आपका क्या आ जाएगा भाई मेरे, सेवन आ जाएगा। अब मैं इसी का वर्ग कर लेता हूँ, तो वर्ग करूँगा तो और मेरा आसान हो जाएगा, सात की घात में दो करूँगा और देखो प्लस के जगह में माइनस हो जाएगा, जब मैं इसको वर्ग करूँगा तो देखो प्लस के जगह में माइनस दो हो जाएगा, तो सात सत्ते उनचास और उनचास में से दो गया आपका क्या आ जाएगा फोर्टी सेवन। कोई दिक्कत है क्या? तो देखो मेरा एक्स की घात चार में तो मेरा आ गया, ये देखिए मैंने इसको लिख दिया है, सेवन आएगा। अब देखिए जब आप इसका वर्ग करोगे भाई, इसका देखो प्लस की जगह में क्या आ जाएगा माइनस आएगा, और इधर क्या आ जाएगा सात का वर्ग और इधर आपका जाएगा माइनस टू, तो ये जाएगा सात सत्ते उनचास और उनचास में से दो गया क्या आ जाएगा आपका सैंतालीस आ जाएगा। अब मुझे क्या चाहिए, एक्स की घात में तीन चाहिए, तो बिल्कुल कोई दिक्कत ही नहीं है, एक्स की घात में तीन करेंगे, प्लस की जगह में ऐसे बीच में माइनस करते हैं, इधर क्या हो जाएगा तीन के घात में तीन और इधर उसी का तीन गुना, यही करते हैं ना भाई। तो तीन तीन नौ तीन सत्ताईस और सत्ताईस में से नौ गया आपका क्या आ जाएगा अट्ठारह। इस प्रकार से इसका मान क्या आ जाएगा आपका अठारह आ जाएगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे अठारह लिख दिया है। अब मेरा काम क्या है, यदि मैं इन दोनों का आपस में गुणा कर दूँ तो मेरा सेवन आ जाता है। तो मैं जब लेफ्ट साइड को करूँगा भाई तो मैं राइट साइड को भी करूँगा, तभी तो मेरा काम बनेगा ना जी। तो ये देखिए मैंने इसको लिख दिया है। अब आपस में आपको गुणा करना है, तो गुणा तो कर ही सकते हैं आप, <clears throat> कर लेंगे। इसके साथ करोगे तो देखो सेवन आ जाएगा, इसके साथ करोगे तो भाई एक नीचे में बचेगा। जब आप इसके साथ करोगे तो एक बट्टे सात एक्स की घात में सात आ जाएगा, और जब आप ऐसे करोगे यहाँ पे एक मिनट रुकिए, ये हो जाएगा आपका एक्स बचेगा यहाँ पे, ठीक है। और जब आप दूसरी बार करोगे तब आपको एक्स की घात में सात मिल जाएगा। इस प्रकार से देखिए ये और ये तो मुझे रोक के रखना है क्योंकि मुझे ज्ञात करना है, ये इसको आपको क्या करना पड़ेगा, पक्षांतर करना पड़ेगा। तो देखिए इसका मान दिया है तीन, मतलब अठारह और सैंतालीस को गुणा करने के बाद जो भी वैल्यू आएगा उसमें से आपको क्या करना पड़ेगा, माइनस थ्री करना पड़ेगा। प्लस इसलिए आखिरी में गुणा करने के बाद माइनस थ्री जैसे अभी तक कर रहे थे जी, ठीक है ना। तो देखिए इसको फार्मूला में कन्वर्ट मत करिएगा, ये डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ये डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ये डायरेक्ट निकाल सकते हैं। बस गुणा करने के समय बस थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जब प्लस है भाई तो गुणा करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, जो भी वैल्यू दिया है उसको आपको घटाना रहेगा, ठीक है ना। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। फिर से सेवन का निकालना है और माइनस दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं डायरेक्ट करके दिखा दूं आपको। तो चलिए इस बार थोड़ा सा सोचना, इस बार थोड़ा सा देखिए यहीं पे आपको थोड़ा सा हो सकता है कि आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो, लेकिन कंफ्यूज नहीं होना मेरे भाई। ये देखो जब आप वर्ग करोगे तो माइनस का यहाँ पे सबसे पहले प्लस टू लिख लो और चार चौक यहाँ पे सोलह हो जाएगा। अब देखो ये हो जाएगा आपका अठारह। अब अगली बार जब आप इस जो वैल्यू निकला है इसको आप कैसे लिखोगे, एक्स की घात में दो और एक बटे एक्स की घात में दो, यही निकलेगा ना। अब आप इसका वर्ग करोगे तो समझने वाली बात है कि देखिए जब आप इसका वर्ग करोगे भाई तो देखिए यहाँ पे जब इसका वर्ग करो चलो तो, तो ये देखो प्लस है ना, तो यहाँ पे क्या करोगे माइनस दो करोगे और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका अठारह का वर्ग आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे मत सोचना कि यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे प्लस और उसके बाद एक से घात चार कर रहे हैं तो फिर से माइनस हमें फिर से अठारह का वर्ग प्लस दो, तो नहीं भाई, आप यहाँ से यहाँ पहुँचे हैं और यहाँ पहुँचेंगे किसकी मदद से, इसकी मदद से। तो देखिए यहाँ पे प्लस है इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। क्लियर है क्या? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका माइनस हो जाएगा, इसलिए आप मेन को लेके मत चलिएगा, दोनों जगह पे प्लस प्लस मत कर दीजिएगा। तो अट्ठारह अट्ठारह में तीन सौ चौबीस और तीन सौ चौबीस में से दो जाएगा तो आप कहा जाएगा तीन सौ बाईस। क्लियर है क्या? देखिए हमने वर्ग तक तो निकाल लिया। अब देखिए जब हमको ये इसकी ज़रूरत नहीं है, मुझे ये डायरेक्ट मिल चुका है, ठीक है। अब मैं क्यूब का निकालूंगा <clears throat> तो क्यूब के लिए क्या करेंगे, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। तो ये देखिए क्या लिखेंगे फिर, एक चार चौक सोलह चौक चौंसठ और आपका हो जाएगा चार तिया बारह। तो इस प्रकार से क्या आ जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स आ जाएगा। अब मुझे क्या करना है, तो भाई मुझे आपस में गुणा कर देना है, किसका किसका, इन दोनों का गुणा करना है आपस में और इन दोनों का गुणा करना है, ठीक है। बाकी काम कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, इन दोनों का आपस में गुणा करके क्या कर देना रहेगा इस बार आपको, वेरी गुड, माइनस इसलिए क्या करोगे आप प्लस करोगे, तो तीन सौ बाईस गुणा छिहत्तर और आखिरी में इधर से आप क्या करोगे पक्षांतर करोगे तो ये जाएगा आपका प्लस फोर हो जाएगा, तो आपका आंसर आ जाएगा। तो आप इसका गुणा करेंगे पहले और उसमें आप फोर जोड़ेंगे। मैं आपको आंसर बता देता हूँ, आप चेक करके जरूर देखिएगा, two double four seven six आपका इसका आंसर आएगा।
क्लियर है क्या? कर लेंगे, माइनस का प्लस हुआ है, बाकी की चीज़ें आपका सेम है। तो आप डायरेक्ट इसको निकालिएगा और आपस में गुणा करके जो है प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस आप कर लेंगे। ठीक है क्या? तो ये था कुछ algebra से रिलेटेड क्वेश्चन। ये भाग दूसरा था, काफ़ी लंबा टॉपिक है, बहुत सारे अलग अलग प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, सबको मैं लेके आऊँगा एक एक करके। अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइए Video कैसा लगा। फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आप बेल आइकन दबा के चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।